हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं कौन, मैं कहते हैं, कौन है? अरे, तहां गाया भोगिया? अरे, हीरा, अरे, हीरा, देखोई, इलाइट कैसे चलीगें कुछा? क्या हो रहाएं, यहां? यह कैसा सवाल है? क्या आप लोगों को दिख नहीं रहा है मेरे भई आरेन की मॉत हो गई है हाद इतुद रहा है कि कि इतनी जल्दी में आप लोग आरेन की अफ्सी उठाने के लिए आप कौन है मेरा नाम तो शीशीर है लेकिन आप लोग कौन है इस तरह यहां आकर हमसे बत्तमीजी से बाते कर रहे हूँ? C.I.D. और हमें शक्क है कि आरेन के खून हुआ है C.I.D. आप लोगों को पोई गलत फैमी हो रही है मैं मिनाक्षी देवी हूँ इस घर की मालकिन यहां किसे का मर्डर नहीं हुआ बगर जो एक मिनट इस से पहले कि आपको यॉर सवाल करें मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि आप लोग इस वक्त मेरे घर की चौकट पे खड़े हैं वो भी अनिवाइटेड यानि के बिन बुलाए बिन बुलाए नहीं आया हम लोग हमें फोन किया गया था यह पताया गया है कि यहां पे आरेन का खोन हुआ है वाट नंसेंस किसने की आता पॉन कोई एरा नाम है हीरा तुम्हारी एतनी हमत नेरे मना करने के बावजोद तुम नहीं लोगों को यहां बुलाए क्यों मिनक्षी देवजी अपनी चाहते है कि आपके बेटे का खुनी फक्राज रहा है क्या ऐसे तो नहीं ना कि कोई आपका ही करी भी उसी ने यह खून किया हूँ और आप उस पर बर्दा दालना चाहते है बस मैं अपने परिवार पे इतना गंदा इल्जाम बर्दाश नहीं कर सकती तो फिर क्या वज़े थी को ना कॉल करने की वज़ा यह है कि अगर मैं आप लोगों को बता भी दूं कि मेरे बेटे आरियन का खुन किस ने किया है तो ना तो आप लोग यकीन करते और ना ही उसे पकड़बाते हैं मिनक्षी देवी जी दुनिया में ऐसा कोई भी झोनी नहीं है जिसे हम नहीं पकड़ा नाम बताई । नाम ही तो नहीं है उसका मेरे बेटे का खून एक सांप की आत्मा ने किया है क्या क्या सांप की आत्मा हाँ वो सांप मरने के बाद तेरे बेटे से अपना बज़ा लेने आया है भूत बन कर अगर आप लोगों को यकीन नहीं है तो देख लेए मेरे बेटे की गर्दन पर सांप के काचने के निशान है देखिये मैडम मिनाक्षी देवी ठीक है मिनाक्षी देवी जी CID कवा सबूत और सुरागों पर यकीन करती है बूत प्रित के कहानियों पर नहीं सर दरसल हमें यहां पर सिमिंग पूल की खुदाय के वक्त साप का गर मिला था आर्यन ने उसके उपर मिटी का तेल डाल के जला दिया सर सारे साप मर गय है और अब वो बापस आगे भूत बन के बदला ले ले भूत आप सर यह मेरी वाइफ है नाइना मुझे और मेरी पति यार इनको तो नजर आया था वह साप का बूट मैंने तो एक तांत्रिक को भी बुलाया था ताकि घर की शुद्धी करा सको लेकिन वो भी बुरी आत्म को नहीं भगा पाई सर सभी नौकर घर चोड़कर चले गए सिवाई फैनी और हीरा के हमारे बर्सों के वफागार है एरा तुम्हें एसा क्यों लगता है कि अरियन का खूनगवार क्या तुम्हें साप के काटने वाली बाग पर यकिन नहीं है हाँ साप हम साप का बदला नहीं मानते चुकि मैंने इस परिवार का नमक खाया है इसलिए उस्से रहा नहीं गिया तो मैंने आपको बुला लिया ताकि असली खुनी पकड़ा जाए अच साप किया तुर कमस कम कोई तो है इस घर में जो सेंसिबल बाते कर रहा है क्या कहा कच अच्छे बाते कर रहे हैं अगर आपको हमारी बाते इन सेंसिबल लग रही है और इन नौकरों की बाते सेंसिबल लग रही है तो फिर बताएए अरियन के गर्दन पर ये साप के काटने कर निशान कहां से आया है इसी बात की तएकिकात करना चाहते हैं मिलादखी डिवी जी अब सब लोग धैन से सुनिए जब तक हमारी ते कीकात पूरी नहीं होती हमारा तुम सब पह है तुम सब पर चक्वारण हम बोजेगे देखना चाहते ही यहां पर आजेन को साफ ने काटा था से कि अचिक आज श्रॉजी राख को अकेला में स्विम खर्म बहुत अच्छा लगता था अर्यार्यन यार्यन करने के लिए घ्र ठाख अच्छा लगता है अश्की मौत के अपर में पथा चला सुभे है आप लग खोश्मनी थे एक हम लोग सब फास्पिटल की ओपिन के लिए कि अर्वी थी ना हाँ साथ आरेंजी ने मुझे दस बजे चुट्टी देनी थी मैं बंगले के पिछे अपने रूम में सोने चला जया था बंगले के उस तरब जी मतलब अगर आर्यन ने यहां से मदद के लिए आवाज दी होगी अचिलाया भी होगा तो सेर किसी ने सुना न पिसे तुम सब लोग दिल्ली गए थे किस हॉस्पिटल के इनावरेशन के लिए सर हमारा खुद का हॉस्पिटल मेरे पापा डॉक्टर थे और उसके बाद मेरा भाई भी मेरी मेरी वाइव भी डॉक्टर है सर मेरा बेटा सेचीन और आर्यन की बेटी विनिता दोनों साथ म प्रण ने मेडिकल की पड़ाई कर रहे है बॉस्टन में हैं अमेजिंग इन अजीब बात है तर में पूरा परिवार डॉक्टर है फिर भी इतना अंगविश्वार गार अब जीए चाहिए यहां पर तो साफ के बिल है हां इसमें साफ हो सकता है क्योंकि अक्सर साफ चीटी कीई यहां प्री कीडियो के घरो में अपना घर बना देते हैं Heil यह इसर रहनी कि आरिन को साफ ने हिढ साफ नहीं डे यह था हम हाइख अर यह सांप की आत्मवाली बात इसमूं कि लोग पैला रहे बिलु बिलूर रसकता अब अब जेत अरिन को साफ ने पूल में काटा था तो हो सकता है कि साप की खाल, सलाइवा या साप का सहर सिम्मिन पूल के पानी में उसके टेस्स हैं, काम करते हैं. सिम्मिन का पानी का सैम्पल ले लेते हैं, फोरें से लैब की लिए. या, 15 मिनिट से आप रख़े हैं, तु कुछ बोलने को तैयार ही नहीं है? क्या बोलूँ या, यह केस इतना कंफ्यूजन है कि मैं कुछ बोली नहीं सालक, एक काम करो. तुम 15 मिनिट आराम कर लो, तब तक मैं अपने दिमाग को थोड़ी ताजी आवा दियां तब, प्लीज. क्याम लोग मजाग करने आए या आप है? मजाग, मैं कहा रहा हूं मजाग? आउनले तो क्या कर रहा हूं? आउनले तो क्या कर रहा हूं? या तुम, अचा चाल, बॉस, जितनी बात पता चली है ना उतनी बता देता हूं. लेकिन प्लीज, कोई सवाल जवाब मत करना, प्लीज. एका भाई, वो जो स्वीमिंग पूर का पानी का सेंपल थाना, उसमें असा कुछ भी नहीं मिला है जिससे साफ के बारें पता चले. कुछ भी नहीं है, ना साफ के जबनी का तो ट्रेसेज है, ना कोई सहर है उसका, कुछ भी तो नहीं है जिससे उस तर डियान में पता चले यार, कुछ भी नहीं है. मामला एक जम साफ है सरूल में कोई साफ वाप नहीं आया इसका कुन किसी इनसान नहीं किया है क्या कंफूजन है और कुनी ने ये दिखाने की कुशिश्ची की आरियंग की मौत साफ के काटने के वज़े से वह बहुत अच्छी है आप लोगो सालुके की जरूत क्या या यह तो भईया यह बात इतनी सीधी अगर होती तो मेरा दिमाग नहीं भना रहा होता जितनी सच्छा साफ का ही जहर है कोबरा का जहर है यार वो मंगर सर अभी अभी तो आपने कहा कि पूल में साफ आया ही नहीं फिर आरियं के शरीम में कोबरा का जहर कहा से आए यही तो कंफूजन है बच्चे यही तो कंफूजन है तो आप यह कहना चाहते हैं कि इसे वाकरी किसी साफ की आ यार मेरे दिमाग में कन्फूजन नहीं दाने डॉक्टर साब तो आप बताईए कहना क्या रहे हैं कि दया मैं क्या कहना चाहरा हूं मुझे खुद को समझ में नहीं आ रहा है इसलिए का था कोई सवाल जवाब मत करना जो बता रहा हूं वो सुन ले ना बस यार स्वाण के एक बात बता तुझ आ इसे नहीं लग रहा है कि तेरे से कुछ छूट रहा है तेरे फॉरेंसे की इंवेस्टेगेशन में कोई मिसिंग लिंक है जो तु ढूंड नहीं पा रहा है तो दो दो रिजल्स हैसे आ सकते हैं यार यही तो कन्फुजर है दो दो रिजल्स क्यों आएंगे लेकिन आएं बस साप का जो असली जहर है उसे और इसके शरीर में जो जहर है उसको दोनों को मेंने कंपेर किया बड़ी आश्चेर जनत बात पता चली आओ दिखाता हूं यह देखो यह देखो यारियन के शरीर में जो जहर है यह बताता है कि यह पहले आक्सीजन की कॉंटेक्ट में आया है जब कि ऐसा होना टो हुग इधैक्टली यॉग्पर यह साप का जहर सीधिय इंसान के बोड़ी के अंदर जाता है एक्षील की कॉंटटक्ब तो दिखना है है क्यां एच्चक्ता अरियन की यहां कैसे पापा हाँ पापा वो बाकी का जो काम है वो कल पूरा करनेंगे मैं जाके दूसरा के बेनों से लॉकल मार दिता हूँ तब तक आप दोनों इसको लॉकल मार दीजी ठीक है बता तरी एक्सरेट इंपॉसिबल यह तो इंसायन के दातों का एक्सरेट लेकिन इसके दात तो साब का है अरे यह क्या हुआ यह क्या हुआ सर मैं देखते आता हूँ अरे यह आवाज कैसी है यह क्या हुआ यह क्या हुआ यह क्या है यह क्या हुआ यह क्या हुआ पताया तो है आपको साब की आत्मा है पर आप CID वाले तो बानने को तायारी लेए ना सर यह यह एक्सरे नकली हो सकते है यह सब प्रोस्थेटिक के दांत हो सकते है तुमारे पापा कमरे में अके ले थे जब शीक की आवाज आई की सर और कोई कमरे से बाहर आते दिखा यह सायओ अई नहीं सर मतलब खुनी किसी दूसरे रास्ते से इस कमरे से बाहर गया है लेकिन सर यहां तो कोई और रास्ता है नी बाहर जाने का मैं केसे होगा चेज से असानी से आज़ा सकता इस कमरे में आदियान, सरे लेगे, दिवार में चेड है, खुनी तो नहीं पर साफ इस चेड से असानी से आ जा सकता इस कमरे में वह सरवी ये चेड कहीं तुझ जाता हो क्या ना, क्या है इस कमरे के बगर में? सर इस कमरे के बरावर में सारे एक और कमरा है पंकर, जड़ा वो स्प्रे ले करो, जो सानुते ने बनाया, स्नेक स्लाइम के लिए, जिससे वो कलर बदल देता है, अधर स्नेक आये तो नहीं? इस का यह की मतलब है, कोई सांप नहीं है अपर इस कमरे में सर, अगल वळा कमरा चेकिया, वहां पर तो कोई चेड है नहीं को चेड कहीं नहीं जा रहा है, सिर्फ इस दिवार में ही खतम हो रहा है सर, यह राहूल और सचिन ने भी कहा कि बाहर किसी आदमी को जाते वह नहीं दिखा यह खूंग, किया किसने? डेफिनेटली सांप ने तो नहीं किया अभजित माना कि तुम्हें बहुत ही सिंसियर ओफिसर हो थैंक्यू, थैंक्यू, बहुत देर में बता चला आपको लेकिन इस बार तुम्हारा अंदाजा गलत निकला पचरा कर दिया यह क्या गलत रांच नहीं डाह एं क्या गलत है वो यह के शिषिर की मौत भी सांप के वज़े से हुई इसके शरीर में से जहर मेलाक्षा यह कैसे हो सकता है? इस प्राइम शीन पर कोई सांप अंप नहींокой है हाँ... ना सांप ना आजम है शिषिर कमरे में अकेला था गवाव ने बताया जब चीकने की आवाज आई इसके बाद से कमरे से कोई बाहर निकला नहीं था सर इस केस की गुत्ती तो उलस्ते जा रहे है ना साप ने किया है ना इंसान ने किया है फिर ये खून पी खून कॉन किये जा रहा है X-ray इसका जवाब वो X-ray देगा जो हमें क्राइम सीन पे मिला था बिल्कुल सही का तुमने दोस्त और इस X-ray ने जवाब दे दिया है है साथ और जवाब ये है कि ये X-ray नकली नहीं है असली है सर आप ये कहना चाहते हैं इस आदमी का जो दांत है इसाद सांफ के दात मतरा माना कि एक ऐसा इसा इंसान है जिसके दात सांफ की तरह है तो पिर वा कفس signs — वह दो एक भी बिल oh एक प्राइब हो जाएगा केख प्रेड में तुम मन में आरी जो बोल रहा है मैंने ये कहा का जो तुम बोल रहा है आप कहना कहा रहा है कुछ तो बताःए जिससे हम इस केश में आगे बढ़ सके धेख़ो दोस्त मैं सिर्फ सच्चाहीं बता सकता हूं और सच्चा ही है अगाए कि यह जो एक्सरे में दान है यह तो वही साप के इन्दाथ है येस रिली? ये शोर? ओके, थैंक यू क्या तारीका, दिपोर्ट आई? साद, शिशीर के शरीर में जो जहर मिलाए, वो क्रेट साप का है एलो, क्रेट साप का और सर, आरियन के शरीर में जो जहर है, वो कोब्रा का है यानि तो अलग-अलग साप यह जुब कर रहे है मतलब यह, यह क्राइम को इंसान ही कर रहा है जो कोब्रा और क्रेट जैसे इस सापो के जहर को आसानी से अरेंज कर सकता है एक बात समझ में नहीं आ रही है अगर वो इंसान है तो फिर छेद में गायब कैसे हो सलता है राज का जवाब शायद वहीं छिपा है पेड़ी इस हॉस्पिटल में जितने भी लोग काम करते हैं ना सब की लिस्ट पनाओ कुड्ली चेक करो सबके फूल रिकार्ड्स वगारा सब देखो यज बाकि कोड्ली निकालते हैं क्या पता हैं में झालते हैं वह फिर सची के पास गला मकसद है निविक कोडोन कार्णे कि सर्ठेश और पूरे परिवार के मियर कालने चाफी आमेरओ लोग तो दो हॉस्पिटल से हमें और दुनिया के कोने कोने में प्रॉपरटीज खरीद रही है अब पैसा मोटीव हो सकता है दुश्मनी का भी अंगल हो सकते हैं पंकत लगा हुआ है पता लगाने में अच्छा इस फैमिनी में अपस में कोई यगड़ा हो रहा है कुछ पता चला है सर पूरा परिवार बड़ी प्यार से एक दूसरे के साथ रहता है जिवाए दो बहूं हों के हाला कि वो आमने सामें जगडती नहीं है लेकिन दूसरे को कुछ खास पैसंद भी नहीं करती और ये आयूष और ये सचिन शिशिर का बेटा उनके बारे में क्या सर आयूष का अमेरिका में हॉस्पिटल खोलने का बहुत बड़ा प्लान था और उसके दोनों भाई शिशिर और आर्यन उसके साथ इस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे थे और सचिन को तो वैसे भी पापा की वसीयत मिलने ही वाली थे जब खुन्वा तब इनकी जो अलबा है उसके बारे में क्या है कितना सच्छा है सर ये आर्यन का जब खुन्वा ये सब दिल्ली में थे और होस्पिटल के नॉकडेशन की फोटो देखिए मैंना जखिए और जब शिशिर की मौत विए इसके परिवार वाले गर पे ही थे सर कि वाई सचिन के है और ये दू नौकत पैनी और ही रहा दो नहीं बहुत वफादार है सर पिछले थी साल से परिवार की सेवा कर रहे हैं है अप रेड़ी अच्छा इसके परिवार की सांपो की विशेशाग्या है मायरा अर्पिटोलोजिस्ट मायरा हॉस्पिटल से पांच बार फोन किया गिया इनको तहीं ऐसा तो नहीं किस फाइमिली में इसे ही कि उसे ने फोन किया हूँ मायरा को सांप का जहर बनवाने कि आपडर दी वो सक्तर सर् शेर और आर्यन की मौत से पहले उन दोलों का बट बड़ा जगणा हुआ था था से बेंटो वो बिल्डर जो लोग को पैसे देता है ब्याज पे आज पे हां सर करत काम करता है और निशान भी नहीं चोड़ता है अभी जी इस बेंटो को प्योरो में बूलवा लेते हैं अग तुम अर्पंकर जाकर इस हर्पिटोलोजिस्ट मायरा को मिलो देखो कौंट साथ जहर और किसने बनवाने के ओर दी थी उसे से, से, मैं जिलतो है, आपके यां समाल एंगे, मैं चलता हूँ, से. पिटेक, पिटेक, पिटू. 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 फई, बाखंपता हु? तुम यह साप से इतना दरते है कि मौँ हो? यह डरता नियू सेर यह दिखे नो बगल में बैठा वाया हूँ मेरे डरता नियू बस मुझे ठोड़ा घबरावट होती है सेर्वो साथ चाड़ यहांती है बस जी कहिए जी मैं आपके क्या मदद कर सकते हूं मैरा जी मैरा जी हम लोग C.I.D. से हैं से आपके मैरा जी एक केस के सिलसिले में हम कुछ पूछ आज करने आप से दो दो खून हो गया है लेकिन इसमें मैं आपके क्या मदद कर सकते हूं दो अटे पहले आर-म हॉस्पिटल से पांच फोन कॉल आया थे आपके पास जी आया थे लेकिन उनका इस केस से क्या लेना देनी? यह दो लोग जो जिनका खून हुआ है वो आर-म हॉस्पिटल से जुड़े हुए थे यह दोनों का खून सापके जहर से हुआ है और वो खून साफ के काटने के वए से नहीं हुआ है किसी इंसान में वो जहर खूनी को दिया और उसने मदर किया आप मुझ पे शकर रहे है आपको लग रहा है कि खूनी की मदद मैंने किये जहर सप्लाई करके आप ऐसा है कुछ है यह बताईए कि हास्पिरल्स से आपको वो फोन कॉल्स ने किये थे शिश्र और आरियन शिश्र और आरियन इनी दोनेंको तो खून हो आ क्यों फोन क्यों कर रहे थे यह लोग असर्फ अनोंने मुझे कॉल किया है बलकि वो मुझे मिलने भी आया था और जहर लेने नहीं, बल्के जहर की दवा अंटिडोड लेने. अंटिडोड? हुट अजीब सी कानी सुनाई, कह रहे थे कि कोई साप की आत्मा उनसे बदला लेना चाहती है और उनको ये जहर की दवा चाहिए. फिर? फिर क्या? मैंने उनने कह दिया, मैं ऐसी खानियों पर विश्वास नहीं करती है. तो आपने उनने वह आंटिडोड दिया या नहीं? आंटिडोड कैसे देती है? उन्हें कोई ऐसा आंटिडोड चाहिए था, जो हर एक साप के जहर की खिलाव काम कर सके. इसा कोई आटिडोड होता है नहीं. अलग-अलग जहर के लिए अलग-अलग आटिडोड होता है. तो दोनों यहां से खालियात वापस गया है? जी, और मुश्यावी, आपको भी खालियात जाना होगा. बिकुज मेरा इस केस से कोई लेना देना नहीं. मेरा जी, अगर किसी को साप काट लेता है, तो सबसे पहले चीज़, पैनिक बिलकुल ना करें. डॉक्टर को बलाएं, लेकिन डॉक्टर का वेट करते हुए, जिस पार्ट पे आपको काटा गया है, उसे कंप्रेस कर लें. किसी चीज़ से बांध लें, ताकि जो जहरीला खून है, वो आपके हाट तक ना पौन सके. ओके, तैंक यू भरी माच्च, चले सर, चलो, तब तक जेखते हैं, इसे भी सापको बेंटों से क्या पता चला? हाँ, यह बात सही है, कि मेरी शिशिर और आरियन के साथ बहास वी थी, लेकिन आपको यह लजाम सरासर गलत है, कि मैने उनका अख्वून किया. तो फिर किस ने किया खून? मुझे फ्रॉड बुलने लगें, और कहते हैं, कि उनोंने किसी भी पेपर्स के उपर साइन ही नहीं करें, और आप लोगों को यकीन दिलाने के लिए मैं उस प्रॉपर्टी के पेपर्स भी साथ लाएं, यह लीजी, आप चाहे तो चेक कर सकते हैं, देखिए ऐसी फिसाब, मैंने थोड़ी बहुत हेरा फेरी करी है, लेकिन उतनी जितनी बाकि के लोग करते हैं, लेकिन आप मेरी बात का यकीन मानें, मैंने ये डील पूरी मांदारी के साथ करी है, आप चाहे तो उनकी अकौंट स्टेक्वन चेक कर सकते हैं, मैंनो उने 15 करोड रुपे वाईट में और 35 क्रोट रुपे कैश में दी है इसके अकॉट? मिनाक्षी देवी के अकॉट में मिनाक्षी देवी जी बेंटो सच कह रहा है उसने आपके अकॉट में पैसे डाले थे जगा जगा पैसा लगा है बेरा इतने सारे शेर हैं अब सब डील तुम्हें याद नहीं रख सकती ना? आप याद नहीं रख सकती लेकिन कोई और तो होगा जुसका खयाल रखता हो हर एकाउंट हर डील की देख रेक के लिए एजन रखे होते हैं ना हमने अच्छा तो फिर इस डीट का एजन कौन था? इस प्रॉपर्टी की डीट में आपके बेटे शामिल थे मेरी समझ में तो यह नहीं आ रहा कि इन सब में मेरे बेटों की मौत का क्या मतलब मिनापची देवी जी आपके दोनों बेटे हैं साब के ड़सने से नहीं मरें किसी इंसान ने मारा है उने किसी इसे इंसान का जिसके पास ठोस मकसब था आपके दोनों बेटों को मारने का ऐसा मकसब किसका हो सकता है इस टील से जुड़े किसी इंसान के पास इसलिए ताम आप से पूछ रहे हैं कि कौन एजेंट कौन था इस टील का बस कीजिए आप एक तो उन सांपो ने मेरे दो दो बेटे मुझे चीन दिये और आप CID वाले इस केस को निया चेहरा देने पे लगे हुए हैं आप मान क्यों नहीं लेते कि ये सांपो का कियाधर आया है ये सब को बसना जी आप लोग प्लीज यहां से चले चाहिए देखिए हमारे लिए हमारे परिवार से बढ़कर कुछ भी नहीं ना पैसा ना दॉलत अरे आप मेरी मां की हालत देख रहे हैं ना ये सोप आ रही है ना खाब आ रहे हैं दिन रात में भगवान से ये ही दुआ करते रहती हैं येने भी इनके बेटों के पास बुला ले तुम्हारे दोनों भाईयों की मौत शायद प्रॉपर्टी की वज़े से नहीं हुई है तेकिन ये जो भी कोई कर रहा है न वो तुम्हारे पूरे परिवार को खतम करना चाहता है और उसका अगला शिकार शायद तुम हो सर कैस सच मेरी जान को खत्रा एं ये लिगन खब्रॉआ अबर इस वार हम तुम्हारे साथ में हैं उस्था का सामना करने के मिह तुम्हारे दोनों भाईयों पर हमना राट नहीं हुआ था तो शायद तुमपर भी हमना राट को ही होगा सर, पूरी तैयरी हो गई है, बेट के आसपास रेट डाल दिये, अब देखते हैं, साप आके डस्ता है या और कुछ? सर, नाइट विशन कैमरास भी लगा दे, थाक्कि उसका चैरा हमें देख जाए, वेरी गुडुड सर, शरीए, थेख्ये, कुछ, कुछ रेंगे रहा हैं? मैगोर्ण, अठैक पुवा, लेट गुडुडुड सर, यहाँ पड़ते हैं, कोई भी नहीं? सिवाई, यह सापके निशान के. मैगोर्ण! देखो, यार, मैं जानता हूँ, आप लोग क्या कहना चाहते हो, लेकिन प्लीज, पहले नेरी बार सुनुए. बस, इस बार भी साप नहीं था. और सर, जो रेत आप लोग नहीं वहाँ डाली थी, उसमें से भी साप से रिलेटेड कुछ भी नहीं मिला है. और फुटेज? फुटेज प्लियर नहीं है. तो कैसे मान लिया जाँ के साप है? हम अगर उस पुटले पे जो जहर मिला है, वो कोब्रा का है. और काटा भी उसने साप की तरह ही है. काटा साप की तरह है? जहर कोब्रे का, गात का निशान साप का, यह साप नहीं तो आखिर है क्या? नहीं सानुकी, अब यह मत कह रहे हैं कि तुझे कुछ पता नहीं है. जब तीसरा कुन होते होते बच गया है, तो फॉरिंसी रिपार्ट्मेंट से खुट तो मदच वही है हमें. हम जवाब नहीं दे रहे हैं, हम क्या काम नहीं कर रहे हैं? सर, ऐसी बात नहीं है, हम भी तो अपनी करफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं, जो भी हमसे बन पा रहे हैं. या देपू, हम इतना मालूम है कि यह खुणी, जो भी है, उसने तीन भाईयों में से दो भाईयों का खुल किया है. और तीसरे भाईयों पर वो फिर से कल कोशिश करेगा, अकल रात को. और अब यह खुणी साफ है, इंसान है, जो भी है, जल से जल इसका खेल खतम करना पड़ेगा. हाँ, पंकज. ओके. चीक. सर, पंकज का फोन था. उसे उस एजन का एड्रेस मिल गया है, जो इस फैमिली की प्रॉपर्टी इस की डिल करवाता है. मदन नाम है उसका. और यह बिल्डर वाली डील भी उसी ने करवाय थी. मदन ने पहले भी डील मेरा से रिखियू. और शायद इस शिशिर और आर्यान को इसके फ्रॉट के बारे में पता चल गया होगा. इसके पहले कि इसका पूरा बांडा पूर्ता दोनों को रास्ते साथा दिया. मदन. जै. सर. इस मदन के घर जाओ. नीन में से उठाओ उचे और नीन धाराम कर दो उसकी. कौन है? अपे दिबाग तो गिर्मी नहीं रखके आयो? है? संदो च्या वक्त हो रहे? हाँ? कुमारे गिरभतारी का वक्त हो गया. CID. चासो बीसी का अंजाम जेल चल के फुकतना हो. बेंटो निसा पता दिया है मैं. बेंटो? एक! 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 मतन! दर्वादा खोलो! यहाँ पे चुकने का कोई फाइदा नहीं! अरे, चले जाओ यहां से, मैंने कुछ नहीं किया! शिशिर और आर्यन का खून किया तुमने! दर्वादा खुल! मैंने किसी का खून नहीं किया! लाइट्स अफ्टिमा! इचीका क्यों? आत्मत्यतों नहीं कर रहा है! हटो! जाए! जाए! वोलो! साप है यहां, इसे कम रहे हैं! जाए! वो! यह कौन है? यह साप के दातोवला आदमी? यह सारे जर्म यही कर रहा है क्या? आदा आदमी, आदा साप! सर यह कौनसा खरीचर है? नहीं पंकच, यह आदमी ही है! बहार जाओ जल्दी! पकड़ो इसे! एट! लाँ या! विल्लाटूलां, यह जहर तुम्हारे तुम्हारे दिल तक पॉष्टा लेजिए! सर, इसका मतलब जो आदमी हमें कुरूरा था, उसीने कटा है? वो सकत्ता! पेड़ी, एमिलेंस को फोन कोरूँ, जल्दी! देख्में, यहाँ आसपास कोई लाइक कर सुछाएंगे? जी? क्या वा? सर, लगते साथ ने काटिया! जी? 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 लंबी, लंबी, सास लेते हैं! एमिलेंस को फोन की रहाँ? हाँ, सर! मेर, रोक! जी? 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 मेर, प्या जी? झाल झाल मेटल के टुकड़े? अरस्वान लिगे, मेटल के साफ कर क्या पता चाल? बस उस पर थोड़ा आप टेस्स करना बागी है, जल्दी पता चल जाएगा प्रेडी से कैसे अभी? ठीक है वो, जहर निकल चुका है और वो मदन? वो भी स्टेबल है, किलाल सद्वे में कुछ वक लगेगा उसे नामल होने में वह यह बात तो पकी है, यह मदन तो होनी नहीं हाँ, होनी कोई और है लेकिन उसका कोई ना कोई कनेक्शन है मदन और प्रपर्टी की डिलिंग के साथ और वो साथ की खाल जो पंकश को मिली थी? वो वाली खाल खास बनवाई गई है दस अलग-अलग सापों की खाल का इस्तमाल करके और वो साथ पाले दात जो एक्सरे में दिखे थे? पुरवी वो दात दरसल साथ की दात है लेक इनसान के दात करें करें पहले कर दो कि पहले पता निए इस इनसान को एक खास किसी की बीमारी है इस बीमारी का नाम है हाइपो हाइटोटिक एक्तोडरमल डिस्प्लेशिया इस बीमारी में इनसान के नात, बाल, खाल, दात इस सब कुछ अजीब तरीके से डवलब होने लगते जैसे इस इंसाम के साथ हुआ बतलब इस केस से साम का कुछ लेना देना है नहीं सर ये ये बहुत ही रहरी सीज है पूरी दुनिया में सिर्फ 30 से 40 ऐसे लोग है जो इस बिमारी के शिकार है और हम एक हॉस्पिटल से एक आदमे के बार में पता चला है जो इस बिमारी का शिकार है इड्रिस के है इसका? यही है से कल राथ तो मदन के घर के बाहर क्या कर रहा था? कल राथो में यही था और मदन कौन है? और आप लोग कौन है? रिडी, मदन कौन है? एक इसा हाथ पढ़ेगा ना सब यहार आजाएगा मदन कौन है? एक मैं रिफिट कल राज आपने शायद अमेज को देखा होगा यह अमेज है यह कर्दुनों से लापटा है कल शायद आपने इसी को ही देखा होगा कब से गया थे? पिट्रे डो हफ्तों से मैं पुलेट में कम्टेंड भी निख्वाई है हमारी बीमारी के कारएज हमें नौकरी भी नी मिलती है लोग हमें रेकर बाग जाते है इसलिए हमारो कुझारा भी नी उपाता है जो हफ्तों पहले अमेज कुझी खुझी आज़ा कहनने लगा, कि हमारी बीमारी के एलाज में लिए बिखाता है बाई, इसथे जयंके अमीत ले आपटा है अमेज कोई तो है जो अमीत के बीमारी का फाइदा उठारा है और उस परिवार को डरारा है इसके इम्हारी टिक्कनेगे लेवा से यहाजी लेगे होगा, sir. परग्त. अजिस्की सिल्दे भी यह सौधा किया है, अमिर्ध केसार्थ वोग्तोर्स होगा? अग्ष्य, उनक्तों पुरॉक्त है अन्धान डॉक्तोर्सके? पुझा भुट्का वहस्पिटियल वी, कोई भी कह सकता है. यह, डॉक्ष्ण. अच्छा, तो रहे हैं. ठीक, वह मेंलगे भूँए. जोए, ज़्य? डॉक्टर सालूं के टहर ब्चुम्हा था. आखिर में वो जहरीला साप मिलीगे. टॉक्टर साफ, कहा है वो साव, बताएए ना, पंकस तो साव केड़से अंदर आई नहीं वैसे, तारिका, साव केड़र है? साव, इधर है. तरिवा, या है यह? Boss, यह रोबोटिक स्नेक है, वो जो मेटल के टुकड़े मिले थे, मैं तब ही समझ गया था कि खूली ने इसी तरीके की किसी चीज का इस्तेमाल किया हुआ, ऐसा ही साव बनाया हुआ, रोबोटिक स्नेक, और इस रोबोटिक साव में क्यामरा लगा हुआ है, और एक ऐसा डवा करते हैं, आपरेशन के लिए, और दोस्तार यह सब होस्पिटल में असानी से मिल सकता है, शायद कुनी ने इसी का इस्तिमाल किया हो, यह साप बनानी है, हाँ, लेकिन बॉस रोबोटिक आर्म का रेंज आप मोशन काफी कम होता है, लेकिन टेक्निक यह इस्तिमाल किया होगा, फिर तो सब यह लगता है किसी नजदीक वाले आदमी का ही काम है, क्याथ कोई परिवर वाला? अरे, यह बिजली कैसे चले गई? यूज उड़ गया होगा, मैं चेक करता हूँ, सचीन देखना सकते हुए क्या हुआ? यह ज हो एगा, ए रफाण, तेरह याए उष्की रक्षा करना यह साफ के आतमासे ताहां ज़ागा, अब यह थो यही थावगा, ताहां ज़ागा अरे, अंको किदीको भी नुकान कोजया सकते हैं आप लोग, आप लोग, आप लोग, आप लोग, प्लीज गवराइए मत प्लीज, तुम यहां क्या कर रहे हो, मैंने तुम्हें दूसरे घर में ठहरने के लिए कहा था ना, जवाब दो अमित, अमित नहीं, अकेल, अमित में आप भाई है, चुड़ोगों की चुड़वा, अच्छा देखो, हम यह चो भी कर रहे हैं, तुम्हारे परिवार की भलाई के लिए कर रहे हैं, ऐसी भलाई, जो निर्दोशों के खुण से रंगी है, क्यों, है ना आप लोग, यह हमारा प्लान था, असली साफ को बिल चे बार निकालने के लिए, शाहिद तुम भूल गय आयूश, कि अमित का कोई जुड़ा भाई भी है, अफिर तुम हमारी चंगुल में फस गया है, हमें अपने चंगुल में फसाना इतना भी आसान नहीं है महिरा, अगर ननाक्षी देवी की जिल्दगी त्यारी है, तो छोड़ दो आयूश को, आयूश, चलो मिनाक्षी देवी को तो हम बचाने हो, लेकिन तुम दोनों को CID से कौन बचाएगा, हाँ जोई की लट लग गई थी मुझे, करोड़ उटे करजा चड़ गया था मुझे इसके आज से दो साल पहले मैंने प्रॉपटी के कागज़ों पर आरेन और शिशिर भ्या के साइन ले लिए थे, तेकि जब प्रॉपटी के दाम बढ़ गया अब भ्या ने मुझे कहा कि उस प कुछ पता चल जा इस बारे में, तुमने अपने दोनों भाईयों को खतम कर दिया, शर्मा रही है मुझे आज अपने आप पे, मुझे अपना बेटा कहते हुए, मा मैं क्या करता, अगर भाईया को पता चल जाता, तो वो मुझे घर से निकाल देते, जाइदात से बेदखल कर देते, इसलिए मैंने मेरी गर्फ्रेंड माहरा की मतद दी, अमध की बिमारी के बारे मैंने न्यूस पेपर में पड़ा था, सूचा उनी का सहारा ले ले लेते हैं अपना जोन चुपाने के लिए, आयूश ने मुझे मनाक्षी देवी के बारे में कहा था, कि वो बहुत अनविश्वास ही हैं, तुस आपकी बात पर आखनून पर विश्वास कर लेंगी, मेरे दिये जहर से आर्यन की देथ हुई है, अज़ पर शिर के मौत के वक्त भी मैं ओफिस में चुप गई थी, उसी छेट से मैंने साप को भीजा, शिर को ड़सने के लिए, अमेर का इस सब में कोई कसूर ने, उसे तो हम काउंसलिंग के लिए भेज देंगे, वो एक नई जिंदेगी शुरू करेगा, वगर तुम दोनों, आयूश और मायरा, जिस जुर्म के रास्ते पर चल रहे हुँ, उरास्ता खतम होता है, फासी के फंदे पे. झाल झाल झाल